नए वीडियो में आपका स्वागत है दोस्तों ये चांद कोल का इलाका चांद कोल गेट से भी अंदर आगी और ये पुरा यहां का व्यूँ तो आई ये वीडियो शुरू करते हैं पुरा वीडियो देखें मज़ा आने वाला है तो दोस्तों इस वीडियो में हम से तुक टूख की बेटरी वाली गाड़ी में सफर कर रहे और ये पुरा जेपुर का पुराना सिहर जूसे सिर्फींक सिटी ऑलते हैं मेरे पिंक सिटी के अंदर हमें एक और यह पुरा एरिया आपका जो दिखरा यह पुरा पिंक सिटी का पुराना सिटी जिसे बोल के पुर्णते हैं कि उसी का एरिया है और यह उपर आप देखेंगे, दिल्दिंगों के बहाद, यहाँ पर यह चांदपॉल का एरिया है, इधर भी देखेंगे आप, तो राजाओं के टाइम में जब इस सहर को बसाया गया था, तो यहाँ पर मुज्रा हुआ करता था, और यह वोही जगह है, चांदपॉल की, जहां पर यह मुज्रे होते थे, राजाओं के सोग पूरे करने के लिए, दान्स होता था, मुज्रा होता था, लेकिन आज यह इलाखे, चांदपॉल के यह इलाखे, अलग ही रंग में अलग ही नाम के साथ पचाने जाते हैं, शाम को रात को यहाँ पर, यह दो ऊपर जो जगए, यह पर आपको, रेड लाइट जिसे बोलते हैं, वो काम यहाँ पर होते हैं, ऐसा लोगों ने बताया है, कितना सही है, यह हैं नहीं बता सकते, लेकिन, अब यह, यह खजाना मारके, यह बता रहे हैं, यह टेंपू वाले बईए, यह दोस्तों, वो ही इलाके, जिसे लोग भूजते हैं, क्या अकिक दन नहीं पता है, लेकिन, आप देख लेए, पूरा यह चांद पूल गया इलाका, कहां तक सिच्चाई है, यह हमें नहीं बता, लेकिन मैंने आपको दिखा गी आज, कि यह पूरा चांद पूल गया इलाका है, जहां पर पहले कभी बुज्रा हुआ करता था, राजाओं के टाइम में, अभी यह अलगी नाम से, अलगी पैचांद के रूप में, लोग इसे जानते हैं, श्याम को रात में, यहां पर वोही रेट लाइट वाले, यह पूरा इलाका आप देख लेए, तो इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं, दोस्तों, कैसा लगा, अपना कमेंट जरूर कर देना, अगले वीडियो में फिर आप से मिलेगी,